नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आप जिस यूनिट का वेट कर रहे थे उस यूनिट को हमने आज से स्टार्ट किया है। आज से डेली आपको DataInterpretation के वीडियो मिलते रहेंगे और हर रोज़ हम DataInterpretation के एक वीडियोस के माध्यम से आपको जो भी उसके जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सॉल्व कराएंगे। और इसमें हम लेंगे आपके प्रीवियस ईयर के जो पूछे गए जो क्वेश्चन है वही हम लेने वाले, ओके, ताकि आपका यहाँ पर रिवीजन भी हो जाएगा और आपको अगर DataInterpretation के जो क्वेश्चन आते हैं वो सॉल्व करने नहीं आते तो वो भी आपको अच्छे से आ जाएंगे, ओके। तो चलिए दोस्तों, आज की हमारी ये पहली क्लास है और बहुत शानदार होने वाली है। आपको अगर ये क्लास अच्छी लगे तो इसे लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना है और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए दोस्तों, चलते हैं DataInterpretation के और सबसे पहले दोस्तों आपको ये बताना चाहती हूँ कि अगर आपको बेसिक मैथ्स नहीं आता है तो आप DataInterpretation में बहुत ही कंफ्यूज हो जाएंगे और आपको इसमें जो क्वेश्चन आते हैं वो क्वेश्चन करने में आपको बहुत सारी दिक्कतें आ सकती है, ओके। तो इसके लिए आपको थोड़ा सा बेसिक तो ये आना चाहिए, आपको भाग करना आना चाहिए, प्लस करना आना चाहिए, यानी कि जोड़ करना आना चाहिए, माइनस करना आना चाहिए, ओके, और मल्टीप्लाई करना आना चाहिए। उसके बाद आपको परसेंटेज आनी चाहिए, फिर रेशियो आना चाहिए और आ, उसके बाद आपको एवरेजेस निकालना आना चाहिए। आ, अगर इतना आपको आ गया तो दोस्तों DataInterpretation आपको बहुत ही इजी लगने वाला है, ओके। चलिए यहाँ पर मैंने कुछ याद रखने वाले जो सूत्र है उसे ले लिया है ताकि आपको कहीं भी दिक्कत ना हो। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकती हो। चलिए दोस्तों चलते हैं। ये सारी बातें मैंने आपको जो परसेंटेज वाली बातें हैं वो मैंने आपको परसेंटेज का यूनिट फाइव में जो मैथ्स आता है उसमें मैंने बताया हुआ था कि किस तरीके से परसेंटेज निकाले जाते हैं, ओके। और परसेंटेज में से किसी जो संख्या होती है उसमें किस तरीके से कन्वर्ट किया जाता है उसमें बहुत अच्छे से मैंने एक्सप्लेन किया है विथ यहाँ पर जो भी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के पूछे गए थे उसको लेकर मैंने वहाँ पर एक्सप्लेनेशन किया हुआ है। तो चलिए आज मैं आपको थोड़े से ये जो DataInterpretation में पूछे जाते हैं वैसे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर थोड़े से सूत्र बता देती हूँ। तो सबसे पहले देखिए परसेंटेज वाले तो आपको आएंगे ही आएंगे, ओके। तो चलिए परसेंटेज वह है जिसका हर क्या होता है, हंड्रेड होता है। यानी कि कोई भी संख्या है, मान लीजिए आपने ले ली पचास संख्या। अब देखिए अगर इसका परसेंटेज आपको निकालना है तो उसका उसके हर में आपको कितना रखना पड़ेगा, हंड्रेड रखना पड़ेगा, तभी जाके आपको इसके परसेंटेज मिलने वाले। ओके, तो देखिए परसेंटेज वह है जिसका क्या है, हर क्या होता है, हंड्रेड होता है, यानी कि जो भी संख्या होती है उसका जो हर होता है वो क्या होता है, हंड्रेड होता है। जब भी परसेंटेज हटाना हो तो उसके लिए सौ से भाग करना है। देखिए यहाँ पर आपको मान लीजिए कि किसी भी संख्या है, मान लीजिए फाइव परसेंटेज दिया हुआ है, अगर आपको ये परसेंटेज हटाना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसे सौ से भाग करना पड़ेगा, यानी कि फाइव अपॉन हंड्रेड करना पड़ेगा, तब जाकर आपको उसके परसेंटेज उसकी जो संख्या होगी वो आपको मिलेगी। ओके, जिस तरीके से यहाँ पर अगर फाइव अपॉन हंड्रेड कर रहे हैं तो यहाँ पर भाग करने से कितना मिलता है हमें, ट्वेंटी मिलता है। ओके, तो बीस पंजे हंड्रेड होते हैं ना, तो यहाँ पर हमारा जो मान मिल रहा है वो कितना मिल रहा है, वन बटे बीस मिल रहा है। ओके, तो ये हो गया हमारा फाइव परसेंटेज का आ, मान। ओके, यानी कि परसेंटेज को हमने हटाया तो ये हमें मिला है। उसी तरीके से आगे देखते हैं दोस्तों कि जब भी परसेंटेज में लाना हो तो सौ से गुना करो। अगर मान लीजिए कि आपको आ, कोई भी मान लीजिए यहाँ पर थर्टी दिया हुआ है और आपको इसे ये जो संख्या है इसको आपको परसेंटेज में लाना है तो उसे आपको क्या करना होगा, तीस गुना हंड्रेड करना होगा। ओके, तो इस तरीके से आप उसको परसेंटेज में ला सकते हो। ओके, तो देखिए उसके बाद देखते हैं दोस्तों यहाँ पर जब भी प्रश्न में जिस संख्या के पीछे का या से लिखा हो उस संख्या को हर में लिखा जाता है। देखिए यहाँ पर समझने की कोशिश कीजिए कि देखिए यहाँ पर ये बातें क्लियर हो गई कि परसेंटेज जो होता है उसमें नीचे कितना होता है, हंड्रेड होता है। फिर जब आपको परसेंटेज हटाना होता है तो आपको क्या करना पड़ता है, हंड्रेड से उसे भाग करना होता है। ओके, अगर आपको उसे परसेंट परसेंटेज में लाना होता है तो उसे आपको क्या करना होता है, सौ से गुना करना होता है। अब देखिए ये सारी बातें ना मैंने परसेंटेज वाले वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेनेशन की हुई है, तो आप ना यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे देती हूँ, तो उस लिंक को ओपन करके आप परसेंटेज वाला वीडियो सबसे पहले देख लीजिएगा, ताकि यहाँ पर आपका जो भी डाउट रहता है ना वो क्लियर हो जाएगा। ओके, चलिए आगे देखिए यहाँ पर क्या कहा गया है कि किसी भी संख्या के पीछे का या से लिखा हो उस संख्या को हर में लिखा जाता है। ओके, तो मान लीजिए यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि जैसे कि यहाँ पर देखिए जब एक संख्या दूसरी संख्या का कितना परसेंटेज ये पूछा जाए तो देखिए यहाँ पर ये जो बात है ना, ये बात की बात की जाती है कि का या से। तो देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, एग्जाम्पल के तौर पर है, तो जब एक संख्या दूसरी संख्या का कितना परसेंटेज है ये पूछा गया है। ओके, तो यहाँ पर मैंने क्या बताया, का या से लिखा हो वो संख्या कहाँ पर चली जाएगी, हर में चली जाएगी। तो यहाँ पर देखिए एक संख्या मान लीजिए हमारी ए है, ओके, मैं यहाँ से थोड़ी सी पेन ना वो कर देती हूँ। ओके चलिए, यहाँ पर क्या बताया गया, ये वाली लाइन आप देखिए। ओके, अब यहाँ पर क्या कहा गया है, जब एक संख्या दूसरी संख्या का कितना परसेंटेज है, तो यहाँ पर एक संख्या हमारी क्या है, एक संख्या हमारी है ए। ओके, अब देखिए दूसरी संख्या कौन सी है, बी है। ओके, और यहाँ पर क्या पूछा गया है, दूसरी संख्या का, तो का किसके पीछे लगा हुआ है, तो का हमारा दूसरी संख्या के पीछे लगा हुआ है। तो यहाँ पर क्या बताया गया है दोस्तों, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या बताया गया है कि जिस संख्या के पीछे का या से लिखा हो उस संख्या को हम कहाँ पर रखेंगे, हर में रखेंगे। यानी कि पहली संख्या जो है हमारी वो ए है और हमारी जो दूसरी संख्या है उसके पीछे हमारा का लगा हुआ है, तो दूसरी संख्या हमारी कहाँ पर चली जाएगी, नीचे की ओर चली जाएगी इस तरीके से। और फिर हमें किससे गुना करना है, हंड्रेड से गुना करना होगा। ओके, तो यहाँ पर कितना परसेंटेज है, तो यहाँ पर अगर परसेंटेज है तो परसेंटेज में लाना होगा, है ना, आपको परसेंटेज पूछा गया है कि कितना परसेंटेज है, तो यहाँ पर जब भी हमें परसेंटेज में लाना हो तो हमें क्या करना होगा, सौ से गुना करना होगा। तो यहाँ पर ये बात भी क्लियर हो गई और ये बात भी आपको क्लियर हो गई। ओके, चलिए अब आगे देखते हैं। अब आती है दूसरी बात। यहाँ पर ये दूसरा एग्जाम्पल देख लो दोस्तों, जब एक संख्या दूसरी संख्या से कितना अधिक या कम है। देखिए यहाँ पर क्या पूछ रहा है कि एक संख्या जो है, मान लीजिए एक संख्या ए है और एक संख्या बी है, तो यहाँ पर एक संख्या यानी कि ए दूसरी संख्या से यानी कि बी से कितना अधिक या कम है। तो यहाँ पर देख लीजिए अधिक या कम है या फिर वृद्धि या फिर गिरावट, ऐसे कोई भी वर्ड्स दिए गए हो जिससे हमें पता चलता है कि ये ज़्यादा है या कम है। ओके, ऐसा हमें पता चलता है। तो ऐसे जब आपको पूछा जाता है तो आपको क्या करना होगा, पहले इन दोनों का डिफरेंस निकालना होगा, यानी कि ए माइनस बी करेंगे, अपॉन क्या करेंगे हम, तो यहाँ पर से किससे लगा हुआ है, दूसरी संख्या से लगा है, है ना, यहाँ पर लिखा हुआ है ना दूसरी संख्या से, तो दूसरी संख्या से अगर से लगा हुआ है तो दूसरी संख्या कौन सी है हमारी, बी है, तो बी हमारी कहाँ पर चली जाएगी, हर में चली जाएगी। और फिर हमें क्या करना है, तो हमें कितना अधिक या कम है, यहाँ पर परसेंटेज में पूछा गया, ओके। तो परसेंटेज में अगर पूछा गया है तो हमें क्या करना होगा, सौ से गुना करना होगा, है ना। तो ये हो गया हमारा सूत्र। फिर से मैं लिख देती हूँ ए माइनस बी, बी हमारा है दूसरी संख्या से लगा हुआ है बी के पीछे, तो इसीलिए हमने बी को नीचे रखा है और गुना हंड्रेड। क्यों गुना हंड्रेड किया, क्योंकि हमें परसेंटेज में इसे लाना है इसलिए, ओके। तो इतना यहाँ तक क्लियर हो गया है दोस्तों। यहाँ पर क्यों ऐसा आया, अब देखिए आप बोलोगे कि मैम यहाँ पर ऊपर क्यों ऐसा आया, ये इसमें क्यों ऐसा आया, तो देखिए यहाँ पर कितना परसेंटेज है, यहाँ पर आपको ज़्यादा कम अधिक कम या फिर गिरावट हुई है या फिर ज़्यादा हुआ है, ऐसा कुछ भी नहीं दिया है ना। यहाँ पर कोई भी माप नहीं दिया है, यहाँ पर आपको स्पष्ट पूछा गया है अधिक है या कम है। तो जब भी अधिक है या कम है ऐसा कोई पूछा पूछा जाए तो आपको उसका डिफरेंस, दो संख्याओं का डिफरेंस निकालना होगा और फिर जो जी जो भी संख्या, दो संख्याओं में से जो भी संख्या के पीछे से या का लगा हुआ होगा उस संख्या को आपको कहाँ पर रखनी होगी, नीचे हर में रखनी होगी और सौ से आपको गुना करना होगा, ओके। ये प्रतिशत निकालने की बात हुई। चलिए अब आगे देखते हैं दोस्तों, ये बात हुई हमारी प्रतिशत की। तो यहाँ से क्वेश्चन आते ही आते हैं डीआई में, ओके। हम आगे देखेंगे किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं और उसे सॉल्व भी करेंगे, ओके। चलिए उसके बाद डीआई में आते हैं अनुपात निकालने का, यानी कि रेशियो निकालने का। तो रेशियो जब निकालने की बात आती है तो दो संख्याओं का जब रेशियो निकालना होता है तब आपको क्या करना होता है, मान लीजिए एक संख्या है ए और दूसरी संख्या है बी, तो अब देखिए इसका रेशियो निकालना होगा तो इसका मतलब क्या होगा, ए जेम बी, ओके, ए जेम बी होगा, ओके। तो यहाँ पर इसका रेशियो का मतलब क्या होगा, ए अपॉन बी, ओके। तो इसके आधार पर हम रेशियो निकालेंगे, ओके। चलिए फिर उसके बाद देखते हैं औसत, यानी कि एवरेजेस निकालना है आपको, एवरेज निकालना है तो किस तरीके के करेंगे, तो परिणामों का योग करेंगे। जो भी संख्याएं आपको दी हुई होगी, चार पाँच जो भी, मान लीजिए इस तरीके से, मान लीजिए आपको पाँच दस पंद्रह बीस बाईस, ये संख्या आपको दी गई है और आपको पूछा गया है कि इनकी एवरेज निकालो, यानी कि उसका औसत निकालो। तो यहाँ पर क्या होगा कि परिणामों का योग, यानी कि ये सारे परिणाम हैं तो इसके योग करना होगा इन सभी का हमें। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, five plus ten plus fifteen plus twenty plus twenty two, okay. ये हमने क्या किया, उनका योग कर किया, ओके। उसके बाद क्या बताया गया है, कुल परिणामों की संख्या, यानी कि संख्या टोटल कितनी है, एक दो तीन चार पाँच है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे पाँच, ओके। अब देखिए इसका योग करेंगे, सम करेंगे और उसके बाद इससे पाँच से भाग कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर किस तरीके से होगा, तो देखिए दस दस पाँच पंद्रह, पंद्रह पंद्रह तीस, तीस बीस पचास, पचास बीस सत्तर, सत्तर सत्तर दो बहत्तर। ओके, तो यहाँ पर बहत्तर अपॉन फाइव, तो इससे हम क्या करेंगे, भाग कर देंगे। तो यहाँ पर एवरेज कितना निकल रहा है देख लीजिए, यहाँ पर पाँच करना पाँच, ओके, यहाँ पर दो दो, पाँच चौक बीस, यहाँ पर दो, और यहाँ पर देखिए आगे अब कुछ भी भाग नहीं चल रहा है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर पॉइंट रख देंगे और नीचे यहाँ पर जीरो रख देंगे, और फिर अब आगे भाग चलाएंगे तो पाँच चौक बीस, ओके, यहाँ पर बीस आ जाएगा, यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो आ गया। ओके, तो ये हो गई आपकी एवरेज निकल गई, कितनी आई, चौदह पॉइंट चार। तो यहाँ तक दोस्तों आपका क्लियर हो गया कि किस तरीके से एवरेज निकलती है। चलिए अब आगे देखते हैं दोस्तों, ये इतनी बातें आपको सारी याद रखनी होगी। अगर ये बात अगर आपके माइंड में फिट हो गई तो मान लीजिए कि DataInterpretation का आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं हो पाएगा। चलिए अब चलते हैं क्वेश्चन की ओर। सबसे पहले दोस्तों DataInterpretation में जो भी कोष्टक दिया गया होता है उसे आप एक बार अच्छे से समझिए, उसे पढ़िए और क्या कहना चाहता है वो आपके दिमाग में आपको फिट करना होता है। ओके, तब जाके आप उसके क्वेश्चन जो है वो चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ से यहाँ का ये जो कोष्टक है, ओके, ये टेबल है, उसे देखिए आप। तो यहाँ पर क्या लिखा गया है कि निम्नलिखित तालिका में विभिन्न प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जानने वाले व्यक्तियों की प्रतिशतता दी गई है। यदि मान किया जाए कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वाले व्यक्तियों की कुल संख्या एक लाख सॉरी बारह लाख है, तो तालिका के तालिका पर आधारित निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर टोटल संख्या आपको दी गई है, कितनी दी गई है, बारह लाख दी गई है। ओके, और यहाँ पर आपको प्रतिशत में दिया गया है, तो ये बात भी आपको याद रखनी होगी कि ये जो आपको ये जो त, जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जानने वाले, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है सारी की सारी, ओके, ये प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जानने वाले जो व्यक्ति है उनकी यहाँ पर क्या दी गई है, प्रतिशतता दी गई, यानी कि परसेंटेज में उन लोगों के परसेंटेज दिए गए कि इतने परसेंटेज व्यक्ति है। मान लीजिए यहाँ पर सी प्लस प्लस है, तो सी प्लस प्लस जानने वाले व्यक्तियों की जो संख्या है ये पंद्रह प्रतिशत है, यानी कि फिफ्टीन फिफ्टीन परसेंट है। ओके, तो इस तरीके से आपको ये समझना है। चलिए अब आगे देखते हैं।
अब क्वेश्चन की ओर चलते दोस्तों, किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ओके, तो यहाँ पर क्वेश्चन पढ़िए। सबसे पहले क्वेश्चन पढ़े, पाइथन, एल I S P और जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की जानकारी रखने वाले लोगों की औसत प्रतिशतता कितनी है। देखिए यहाँ पर औसत प्रतिशतता पूछी गई है, तो यहाँ पर आपको कौन कौन सी पाइथन, तो यहाँ पर आप देखिए टेबल में देखिए पाइथन, फिर है एल I S P, तो एल I S P यहाँ पर है और जावा। ओके, तो ये जावा आपकी हो गई। ये तीनों की जानकारी रखने वाले जो लोग हैं उनकी औसत प्रतिशतता पूछी गई है। ओके, तो देखिए यहाँ पर आपको प्रतिशतता पूछी गई है और एवरेज पूछा गया है, तो यहाँ पर आपको ऑलरेडी प्रतिशतता दी गई है क्योंकि यहाँ पर जो आंकड़े दिए हैं वो आपको परसेंटेज में दिए हैं। ओके, तो यहाँ पर आपको करना क्या रह गया अब एवरेज निकालना। तो चलिए मैंने एवरेज निकालने की बात आपको बता दी आगे किस तरीके से निकालेंगे। तो देखिए सबसे पहले लिख देंगे हम, यहाँ से लिखेंगे तो अभी चलेगा, यहाँ से लिखेंगे, यहाँ से कहीं से भी लिख लो, औसत में कोई दिक्कत नहीं आएगी। पहले पाइथन की आ, कितनी प्रतिशत है, तो दस प्रतिशत है। ओके, प्लस क्या करेंगे, L I S P, L I S P में कितना है, तो दस प्रतिशत है, यहाँ पर दस लिख दिया मैंने। और फिर जावा, तो जावा में कितना प्रतिशत है, पंद्रह प्रतिशत। ओके, अब देखिए ये मुझे मैं एवरेजेस निकाल रही हूँ ना, तो मैंने क्या बताया था आपको, परिणामों का योग। तो ये हमने ऊपर वाला किया, वो क्या किया, परिणामों का योग किया। ओके, और नीचे क्या लिखेंगे कि परिणाम, कुल परिणामों की संख्या यानी कि कितनी है, एक दो तीन, तो यहाँ पर हम लिख देंगे तीन। ओके, फिर यहाँ पर अब क्या करेंगे, इनका योग कीजिए, तो दस प्लस दस कितना होगा, बीस होगा, बीस प्लस पंद्रह कितना होगा, पैंतीस होगा। ओके, चलिए यहाँ पर पैंतीस आ गया। अब देखिए नीचे कितना है, तीन है। ओके, ये योग हमें मिल गया है। ये हमें, ये हमने क्या लिखा था, परिणाम की संख्या लिखी थी, कुल परिणाम की संख्या। अब चलिए पैंतीस बटे थ्री कीजिए, तो यहाँ पर मैं कर देती हूँ पैंतीस बटे थ्री। तो देखिए ती, तीन एक तीन होगा। ओके, जीरो, यहाँ पर ऊपर से लाए हम पाँच। अब देखिए तीन इक्का तीन, तीन दो छः आ जाएंगे, इसलिए आगे भाग नहीं चलेगा। तो यहाँ पर तीन इक्का तीन, यहाँ पर दो बचे हैं, अभी जीरो उतार देते हैं और यहाँ पर पॉइंट कर देते हैं। अब देखिए तीन का पहाड़ा पड़े तो आपको पता चलेगा छः तीन अट्ठारह होगा। ओके, तो यहाँ पर कितना बच रहा है, यहाँ पर दो रह जाता है, यहाँ पर लिख देती हूँ दो रह गया। फिर से आप जीरो उतारेंगे तो फिर से छः तरी अट्ठारह हो जाएगी। अब देखिए ये अट्ठारह वाली सीरीज़ ना ऐसे ही चलती ही जाएगी, आप जैसे ही आगे आगे चलते जाओगे ये अट्ठारह वाली सीरीज चलती जाएगी और यहाँ पर आंसर आपका बीस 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 आता जाएगा।
तो यहाँ पर आपको कितने पॉइंट से लेकर आपको दो या तीन नंबर तक ही आगे जाना है। तो यहाँ पर आगे भी बीस आ रहा है तो आगे भी यही आएगा। तीन छः, तीन को छः से गुना करेंगे तो अट्ठारह आएगा। यहाँ पर भी फिर से बीस आ गया, ओके। तो इस तरीके से ही आगे चलता ही जाएगा। तो हमने पॉइंट से लेकर थ्री अंक तक हम जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए आपका आंसर क्या बन रहा है, यहाँ पर ग्यारह पॉइंट सेवन बन जाएगा, ओके। क्यों सेवन बन जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए ये सिक्स है और ये सिक्स है, ओके। तो इसके इसके बाद नहीं, ये पॉइंट के बाद का जो अंक होता है उसके पास वाला जो अंक पाँच या पाँच से ज़्यादा होता है तो आगे में क्या हो जाता है, एक प्लस हो जाता है, ओके। इसी की वजह से यहाँ पर क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या बन जाता है दोस्तों, ग्यारह पॉइंट सेवन परसेंटेज बन जाता है। ये परसेंटेज वाला आपको याद रखना है, क्योंकि यहाँ पर कुछ टाइम ऐसा भी होगा कि आपको ग्यारह पॉइंट सेवन भी लिखा हुआ होगा आंसर में और ग्यारह पॉइंट सेवन परसेंटेज भी लिखा होगा। तो आपको ये परसेंटेज में पूछा है तो परसेंटेज में ही आंसर आपको देना होगा, ओके। चलिए यहाँ तक ये क्लियर हो गया। अब ने, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसके बाद देखते हैं दोस्तों कि सी लैंग्वेज जानने वाले व्यक्तियों की संख्या और जावा जानने वाले व्यक्तियों की संख्या का अनुपात है। देखिए अब रेशियो देखना है तो यहाँ पर क्या बताया गया है, सी लैंग्वेज जानने वाले व्यक्तियों की संख्या। आप ना क्वेश्चन अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आ जाएगा। और फिर क्या पूछा है, जावा जानने वाले व्यक्तियों की संख्या। तो ये दो बातें हुई और तीसरी बात क्या है, आपका अनुपात यानी कि रेशियो पूछा है, है ना। तो यहाँ पर संख्या पूछी है दोस्तों और यहाँ पर हमें क्या दिया है, परसेंटेज में दिया है, है ना। तब परसेंटेज में से हमें किस में कन्वर्ट करना होगा, संख्या में कन्वर्ट करना होगा। तो मैंने आपको क्या बताया था कि परसेंटेज जब हटाना होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, उसे हंड्रेड से भाग करना पड़ेगा। जिस संख्या का आपको परसेंटेज हटाना है उस संख्या को किससे भाग करेंगे, हंड्रेड से आप भाग कर देंगे, ओके। तो यहाँ पर सी लैंग्वेज जानने वाले व्यक्ति कितने हैं, ट्वेंटी फाइव है, है ना, ट्वेंटी फाइव है। अब देखिए इसको हम किससे भाग कर देंगे, तो उस संख्या को देखिए यहाँ पर ये जो हमारी संख्या है, टोटल संख्या हमें याद रखनी होगी। यहाँ पर जो हमारी टोटल संख्या है उस टोटल संख्या को क्या करेंगे, हंड्रेड से भाग कर देंगे और जिस संख्या को आपको यहाँ पर परसेंटेज से हटाना है उसे ऊपर ले जाएंगे। चलिए पहले देख लेते हैं। यहाँ पर हमें जो ओके, चलिए यहाँ पर मुझे क्या करना है, सी लैंग्वेज वाले व्यक्तियों की संख्या ढूंढनी है, है ना। तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे कुल संख्या तो लिखनी होगी ना, तो मैं यहाँ पर कुल संख्या कितनी लिखी हुई है, बारह लाख लिखी हुई है, तो ये मैंने बारह लाख लिख दी है। ओके, देखिए मुझे क्या करना है, तो बारह लाख मैंने यहाँ पर लिख दिए और फिर मुझे क्या करना है कि पच्चीस परसेंटेज को, को मुझे किसमें कन्वर्ट करना है, मुझे आ, संख्या में कन्वर्ट करना है। तो मैं क्या करूँगी, पच्चीस लिख दूँगी और उसे किससे भाग करूँगी, हंड्रेड से। जब भी किसी भी संख्या को आपको परसेंटेज से हटाना होगा तो आपको क्या करना होगा, उसके नीचे आपको हंड्रेड लगाना होगा। और ये मैंने क्यों लिखा, क्योंकि हमें इसकी तुलना में संख्या निकालनी है ना, ये पच्चीस परसेंटेज है वो किसकी तुलना में है, बारह लाख की तुलना में है। ओके, तो ये हमें यहाँ पर लिखना होगा। ओके, चलिए अब देखते हैं आगे। अब देखिए उड़ाओ जितना उड़ता है, ये एक शून्य एक शून्य एक शून्य एक शून्य, ये उड़ गए। अब देखिए कितने बचे आपके, बारह हजार गुने पच्चीस बचे। तो यहाँ पर आप इन दोनों का गुना कर दोगे तो आपको इजीली आंसर मिल जाएगा। ये थ्री जीरो है ना, वो बाद में आप उसमें ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए पच्चीस गुना बारह में यहाँ पर इसका मल्टीप्लाई करती हूँ तो यहाँ पर नीचे दो संख्या दी हुई है तो उसका हमें ज़ीरो रखना होता है, एक ज़ीरो रखना होगा। अगर यहाँ पर तीन संख्या होगी तो हमें नीचे कितने ज़ीरो रखने होंगे, दो ज़ीरो रखने। इतना सिंपल सा तो हमें आना चाहिए। ओके, चलिए एक को पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच एक का पाँच हो जाएगा और दो एक करना दो हो जाएगा। ओके, चलिए अभी पाँच दूनी दस हो जाएगी, यहाँ पर ज़ीरो आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा वन। अब देखिए दो दूनी चार, चार और प्लस ये जो आई वो तो पाँच। ओके, चलिए अब जीरो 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 पाँच पाँच कितने हुए, दस हुए और यहाँ पर ऊपर एक आ गया, यानी कि दो प्लस वन कितना होगा, थ्री होगा। तो यहाँ पर हमने हमें कितना, यहाँ पर बारह और पच्चीस का गुना हमें तीन सौ मिला और ये जो तीन शून्य बाकी रह गई थी वो हम इसे यहाँ पर लगा देंगे। तो यहाँ पर हमारा आंसर कितना मिल गया इसका, सी लैंग्वेज जानने वाले व्यक्तियों की संख्या में कितनी मिली, थ्री लाख मिली। ओके, इस तरीके से आपको अब जावा की भी देखनी होगी। तो यहाँ पर देखिए एक बात और भी बता देना चाहती हूँ। देखिए जब भी पच्चीस परसेंटेज आता है या फिर पचास परसेंटेज आता है या फिर सेवेंटी फाइव परसेंटेज आता है तो ऐसी पच्चीस पचास पंचहत्तर इस तरीके का अगर आपको निकालना हो या फिर दस परसेंटेज निकालना हो तो ऐसे तो आप इजीली निकाल सकते हो कि देखिए यहाँ पर कितना बारह लाख है तो बारह लाख का आधा कितना होगा, फिफ्टी परसेंट कितना होगा, तो छः लाख होगा। और छः लाख का फिफ्टी फिफ्टी परसेंट कितना होगा, तो छः लाख का फिफ्टी परसेंट आपका होगा तीन लाख, यानी कि ट्वेंटी फाइव परसेंट आप बारह लाख के चार भाग करोगे ना तो यहाँ पर ये पूरा बारह लाख है तो आधा यहाँ पर होगा, आधा यहाँ पर ये छः लाख हो गए, ये छः लाख हो गए, है ना। अब इसका ये छः लाख है, उसका यहाँ पर आधा यहाँ पर कर दो तो तीन लाख हो गया, यानी कि ये पच्चीस परसेंटेज तो हो गया दोस्तों। ऐसे ही आपको आंसर यहाँ पर इसका तो मिल जाता था, है ना। अगर नहीं भी मिलता तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर वन परसेंटेज अगर आप निकाल लोगे तो भी आप यहाँ से कर पाओगे। अब देखिए ये तो मैंने जो आपको जो समझाया वो हम लीगली तरीके से निकालते हैं, उसके बारे में आपको बताया। अब देखिए आपको शॉर्ट ट्रिक में किस तरीके से निकालना है उसके बारे में पहले बता लेती हूँ, उसके बाद हम जावा का निकालेंगे। ओके, चलिए सबसे पहले हमारी ये जो संख्या है कितनी है, टोटल संख्या है बारह लाख। ओके, टोटल कितनी है संख्या, बारह लाख है। तो बारह लाख का पहले सबसे पहले हम क्या करेंगे, वन परसेंटेज निकालेंगे। ओके, तो जब आपको परसेंटेज में लाना है तो यहाँ पर आपको क्या करेंगे, ये जो बारह लाख है उसको आपको परसेंटेज में अगर यहाँ पर लाना होगा तो आप क्या करोगे। ओके, तो पर इसका परसेंटेज कितना होगा, बारह लाख का वन परसेंटेज आपको करना है, यानी कि वन परसेंटेज को आपको संख्या में कन्वर्ट करना है। वन परसेंटेज को किसमें लाना है, आपको हटाना है। वन परसेंटेज में से परसेंटेज हटाकर आपको क्या करना है, संख्या में लाना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आपको बारह लाख दिया है ना दोस्तों, तो यहाँ बारह लाख को आप क्या करेंगे, जब आपको परसेंटेज हटाना है तो आप क्या करेंगे, इसे सौ से भाग देंगे। तो यहाँ पर दो शून्य चली गई, यहाँ पर दो शून्य चली गई, तो आपको वन परसेंट का मान कितना मिला दोस्तों, तो वन परसेंट का आपको मान मिल गया है बारह हज़ार। तो मैं यहाँ पर लिख सकती हूँ वन परसेंट का हमें कितना मिला, बारह हज़ार। ये बात आप याद रख लीजिए। ओके, वन परसेंट का आपको मिल गया बारह हज़ार। ओके, चलिए अब देखिए किस तरीके से आप इसे सॉल्व करते हैं। अब आपको दोस्तों क्या करना है, सी लैंग्वेज वाले व्यक्तियों की, तो यहाँ पर वन परसेंट का अगर बारह हज़ार है तो हमें पच्चीस परसेंट निकालना है। तो आप क्या करेंगे, बारह बारह हज़ार गुने कितना करेंगे, ट्वेंटी फाइव परसेंट करेंगे। ओके, तो इसे गुना करना है आपको, तो यहाँ से आप इस तरीके से गुना करोगे तो आपको आंसर कितना मिलता है, थ्री लाख मिलेगा। ओके, चलिए अब देखते हैं यहाँ पर जावा वाले व्यक्तियों की, तो जावा वाले व्यक्ति है तो उनकी कितने हैं, पंद्रह प्रतिशत है। तो यहाँ पर हमें वन परसेंटेज का कितना मिला हुआ है, बारह हज़ार मिला हुआ है। उसको हमें कितने में गुना करना है, सॉरी ओके ओके, यहाँ पर उसे मुझे किससे मल्टीप्लाई करना होगा, पंद्रह परसेंट से। तो मैंने यहाँ पर पंद्रह से क्या किया, मल्टीप्लाई कर दिया। अब देखिए बारह गुना पंद्रह का कीजिए, बार बारह गुना पंद्रह, तो यहाँ पर एक शून्य आ जाएगी, दो दो एक करना दो, एक एक करना एक, ओके, पाँच दूनी दस, यहाँ पर प्लस यहाँ पर वन आ गया, और फिर पाँच गुने वन यानी कि पाँच करना पाँच, पाँच प्लस वन यानी कि कितना आया, सिक्स आया। ओके, यहाँ पर जीरो प्लस जीरो कितना, जीरो, और टू प्लस सिक्स कितना हुआ, आठ, और वन यहाँ पर, यानी कि यहाँ पर हमें एक सौ अस्सी किसका मिला, इन दोनों का मल्टीप्लाई मिला, और बाकी के जो तीन शून्य है ना वो ऐसे ही इस तरीके से रख लीजिए। तो ये आपको मिल गया आपका किसका, जावा का मिल गया। ओके, जावा की जो संख्या है वो आपको मिल गई एक लाख अस्सी हज़ार। ओके, चलिए अब आगे देखते हैं। अब क्या पूछा है दोस्तों, यहाँ तक क्लियर हो गया होगा आपको। अगर यहाँ पर कोई डाउट रहता है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, या तो फिर हमारा जो ग्रुप है ग्रुप में आप क्वेश्चन डाल दीजिएगा, कोई बात नहीं, फिर से समझा दूंगी। ओके, चलिए अब हमें रेशियो जब पूछा है तो हमें क्या करना होगा, इन दो जो हमें ये जो दो आंसर मिले ना, जो संख्या मिली है व्यक्तियों की, उनका हमें क्या करना है, अनुपात यानी कि रेशियो निकालना है। तो क्या करेंगे दोस्तों, पहले सी वाले हैं तो यहाँ पर सी वाले को लिख दो, यहाँ पर तीन लाख लिख दिया मैंने, है ना। उसके बाद मुझे एक लाख अस्सी हज़ार यानी कि ये किसके, जावा के, वो मैं नीचे लिख देती हूँ। ओके, रेशियो इसी तरीके से निकल जाएगा आपका। यहाँ पर जीरो जीरो कट गया, जीरो जीरो कट गया, यहाँ पर भी जीरो जीरो कट गया और यहाँ पर भी जीरो जीरो दोस्तों कट गया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि दस दस को तीन से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो तीस आंसर आएगा, है ना। और यहाँ पर छः को तीन से मल्टीप्लाई कीजिए तो यहाँ पर अट्ठारह आंसर आता है। देखिए यहाँ पर तीन तीन उड़ गए, अभी भी कटेगा, यहाँ पर पाँच दूनी दस और यहाँ पर तीन दूनी सिक्स है ना, तो यहाँ पर दो दो कट गया। अब हमारा आंसर क्या मिल गया, पाँच और तीन मिला है ना, इस तरीके है, ऊपर पाँच है नीचे है तीन है। तो यहाँ पर बस कुछ नहीं करना आपको, पाँच पाँच को पहले रखना है, ऊपर है इसलिए पहले रखेंगे, फिर यहाँ पर जैम कर देंगे और फिर ये जो तीन है वो इसे यहाँ पर लिख देंगे, जो नीचे वाला तीन है ना वो यहाँ पर दूसरी साइड लिख देंगे। इस तरीके से आपको ये आपका निकल गया रेशियो। ओके, यहाँ तक क्लियर हो गया दोस्तों। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए जब भी आपको किसी भी संख्या में कन्वर्ट करना है, किसी परसेंटेज को, किसी भी संख्या को जो परसेंटेज दिया है उस परसेंटेज, उस संख्या को परसेंटेज में से आपको जब संख्या मिलाना होगा तो जो भी टोटल संख्या होगी ना, उस टोटल संख्या से आपको क्या करना होगा, आ, उस उसमें से आपको पहले वन परसेंटेज निकालना होगा कि इस संख्या का वन परसेंटेज की कितना होता है। और वन परसेंटेज जैसे ही आप निकालोगे तो उसके आधार पर आपको समझ में आ जाएगा कि देखिए वन परसेंटेज का हमें यहाँ पर बारह बारह हज़ार मिला है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का कितना होगा, है ना। तो मान लीजिए वन परसेंट का बारह हज़ार है तो टू परसेंट का कितना होगा, चौबीस हज़ार होगा, है ना। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो। ओके, चलिए यहाँ पर रेशियो निकालना था, मैंने बता दिया कि रेशियो किस तरीके से निकलता है। दो संख्या होती है तो एक ऊपर चली जाती है पहले वाली, दूसरी वाली नीचे लिख देते हैं और फिर उसका क्या करते हैं, उसको भाग देते हैं। ओके, जहाँ तक भा, भाग निकलता है तब तक हम उसे भागते रहेंगे और फिर लास्ट में जो संख्या बच रह जाएगी उसको इस तरीके से हम लिख देंगे। ऊपर वाली को पहले लिखेंगे और नीचे वाली को नीचे लिख साइड में लिख लिख देंगे। ओके, यहाँ तक क्लियर हुआ, ये हमारा आंसर हो गया है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है सी और कोबोल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जानने वाले लोगों की संख्या का अंतर बताइए। देखिए अभी क्वेश्चन आपने अभी आगे क्या सॉल्व किया, सी लैंग्वेज जानने वाले व्यक्तियों की संख्या आपने निकाली थी, कितनी निकाली आपने यहाँ पर, देखिए एक ही बार निकालोगे तो आपको पता चल जाएगा। देखिए यहाँ पर यही क्वेश्चन घुमा फिरा कर आपको पूछ रहा है, तो आप लोग ना फिर से वही प्रोसेस करेंगे, फिर से आप निकालने बैठ जाओगे सी लैंग्वेज वाले जानने वाले व्यक्तियों की संख्या को। लेकिन यारो ये तो सोचो आपने आगे यहाँ पर निकाल दी है सी लैंग्वेज वाले व्यक्तियों की संख्या, क्या निकाली है, तीन लाख निकाली है यहाँ पर। ओके, तो चलिए यहाँ पर आपको क्वेश्चन क्या बता रहा है कि सी और कोबोल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वाले लोगों की संख्या का अंतर पूछा है। अंतर का मतलब क्या होगा, डिफरेंस निकालना है। ओके, तो यहाँ पर सी वाले जो है हमारे क्या है, सी वाले ये है हमारे, तो ये ट्वेंटी फाइव परसेंट आपने सबसे पहले निकाला था। यहाँ पर जो बारह लाख का वन परसेंट कितना निकला था दोस्तों, बारह लाख का वन परसेंट आपका निकला था बारह हज़ार, है ना, बारह हज़ार तो निकला था, है ना। तो अब देखिए यहाँ पर आपको क्या पूछा गया, सी का ट्वेंटी फाइव परसेंट पूछा गया, तो वो आपने निकाल लिया था, कितना निकाला हुआ है, तीन लाख निकाला हुआ है, है ना। तो इसे निकालने की तो ज़रूरत है ही नहीं। अब आपको निकालना किसका है, कोबोल का है। तो कोबोल कहाँ पर है दोस्तों, यहाँ पर है, कोबोल का ये रहा। तो कितने परसेंटेज है कोबोल में, बारह परसेंटेज है। तो यहाँ पर इजीली आप निकाल सकोगे दोस्तों, वन पर वन परसेंटेज का कितना है, वन परसेंटेज का आपका है बारह हज़ार, ओके। तो यहाँ पर बारह परसेंटेज का कितना होगा दोस्तों, बारह परसेंटेज का कितना होगा? तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम इसे गुना कर देंगे, यानी कि बारह और बारह का गुना कर दो तो एक सौ चवालीस आएगा। और यहाँ पर जो जीरो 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 रखा हुआ है वो यहाँ पर लिख दीजिए, एक लाख चवालीस हज़ार मिल गया इजीली, है ना। वन परसेंट का बारह हज़ार, तो बारह परसेंट का कितना, तो इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए, बारह हज़ार गुना बारह कर दीजिए, आपको आंसर इजीली मिल जाएगा। और बारह हज़ार गुना बारह इस तरीके से आप इतना बड़ा लंबा गुना करने जाओगे तो टाइम बहुत ज़्यादा होगा। तो आपको ये शून्य वाले जो होते हैं ना, जीरो वाले, उसे हटा लो थोड़ी देर के लिए, और आगे जो भी संख्या है, जीरो के आगे जो भी संख्याएं हैं उसे ले लो, और यहाँ पर की संख्या को ले लो, मल्टीप्लाई कर दो, और जो आंसर निकलता है उसके बाद आप यहाँ पर जो तीन जीरो है या चार जीरो है जो भी हो वो यहाँ पर लगा लो यार, इजीली आप एक लाख चवालीस हज़ार आपको यहाँ पर आंसर मिल जाएगा। ओके, चलिए ये मिल गया हमारा। और कुछ नहीं करना है तो यहाँ पर तो सिंपल सी बात है यार, बारह गुना बारह मीन्स क्या होता है, बारह का वर्ग करो, बारह का स्क्वायर करो, तो बारह का स्क्वायर क्या होता है, एक सौ चवालीस होता है, है ना। इजीली तरीके से आप अगर समझना चाहो तो, तो यहाँ पर हो गया आपको एक, एक लाख चवालीस हज़ार। अब देखिए दोस्तों क्या पूछा है आपको, अंतर पूछा है, डिफरेंस पूछा है। तो क्या करना होगा आपको, सी और कोबोल का डिफरेंस निकालना है। सी की संख्या कितनी मिली है दोस्तों, तो तीन लाख मिली है, है ना। और इसका डिफरेंस निकालना है आपको, तो ये आपको कोबोल का कितना मिला, एक लाख चवालीस हज़ार मिला, है ना। ये इतनी संख्या है व्यक्तियों की। चलिए अब इसका क्या करना है, हमें डिफरेंस निकालना है। अंतर का मतलब यही होता है ना, डिफरेंस निकालना। तो चलिए डिफरेंस निकालते हैं। जीरो में से जीरो गया तो जीरो हो गया, यहाँ पर जीरो में से जीरो गया तो जीरो हो गया, यहाँ पर जीरो में से जीरो गया जीरो हो गया। अब देखिए जीरो में से चार तो जाने वाले नहीं, तो यहाँ पर मैंने लिख दिया दस। अब देखिए यहाँ पर अगर दस लिखा है, यहाँ पर जीरो है तो यहाँ पर नौ आएगा, इतना तो आपको आता ही होगा, है ना। जो माइनस करते हैं ना, तो माइनस का ये जो रूल्स हो गए वो तो आपको आते ही होंगे, है ना, ये तो नॉर्मल सी बात है। फिर यहाँ पर क्या आ जाएगा, यहाँ ज़ीरो था इसीलिए यहाँ पर तीन है, तो यहाँ पर से एक कट जाएगा और यहाँ पर दो हो जाएगा। अब देखिए कर लीजिए माइनस इसको सभी को, तो दस में से चार जाएगा सिक्स रहेगा, नौ में से चार जाएगा पाँच रहेगा, और टू में से वन जाएगा तो कितना रहेगा दोस्तों, एक रहेगा, यानी कि एक लाख छप्पन हज़ार आपका आंसर आएगा। कितना आएगा, एक लाख छप्पन हज़ार डिफरेंस है सी और कोबोल प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जानने वाले लोगों की संख्या का जो अंतर मिला वो हमें मिला एक लाख छप्पन हज़ार। ओके, यहाँ तक क्लियर हुआ। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सी, जावा और कोबोल लैंग्वेज जानने वाले व्यक्तियों की कुल संख्या बताइए। अब देखिए दोस्तों क्या बात है, कैसा क्वेश्चन अगर ऐसा डीआई में अगर आता है तो बहुत ही इजी हो जाएगा ये डीआई, क्योंकि और ये बता दे रही हूँ आपको 2019 का है, 2 December 2019 को ये पूछा गया क्वेश्चन है, ये पूछा गया डीआई का लिया हुआ है, ओके। इसीलिए ये ना मानना कि मैम ने इजी लिया हुआ है, इजी नहीं लिया है। आप उठाकर प्रीवियस ईयर के Paper उठाकर देख लीजिएगा, 2 December 2019 का ये Paper है, ओके। तो चलिए यहाँ पर क्या पूछा, सी, जावा, कोबोल लैंग्वेज जानने वाले व्यक्तियों की कुल संख्या पूछी है। देखिए परसेंटेज नहीं पूछा है, संख्या पूछी है। सी की आपने निकाल ली है, कोबोल की आपने निकाल ली है, अब आपको निकालनी किसकी है, जावा की है। चलिए दिखा लेती हूँ सी की कहाँ पर निकाली हुई है आपने, तो यहाँ पर देख लीजिए, ये आपने ये यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर आपने देख लीजिए, ये निकाली आपने सी की 3 लाख, है ना। और फिर क्या हुआ, आपने किसकी निकाली, कोबोल की मांगी है ना। तो देखिए कोबोल की आपने यहाँ पर निकाली, कितनी निकली आपकी, 1,44,000 निकली। उसके बाद किसकी पूछी है, जावा की पूछी, जावा की भी हमने निकाली थी, है ना, कहाँ गई, ये रही, ओके, ये रही 1,80,000, ये जावा की रह गई। तो देखिए दोस्तों <clears throat> दो क्वेश्चन में ही आपका तीसरा क्वेश्चन ऐसे ही निकल जाता है। तो चलिए देख लेते हैं, 3 लाख, 1,80,000, 1,44,000, है ना। चलिए सी की कितनी निकली थी हमारी, 3 लाख निकली थी, है ना, 3 लाख निकली थी। देखिए कुल संख्या पूछी है ना तो प्लस होगा। चलिए ये हमारी सी की है, फिर किसकी पूछी है, जावा की पूछी है, तो जावा की कितनी निकली थी हमारी, 1,80,000, ये अच्छा 1,80,000 निकली है। चलिए जावा की निकली है 1,80,000, ओके। और प्ली फिर कोई किसकी पूछी है, कोबोल की, तो कोबोल की कितनी निकली है हमारी, कोबोल की हमारी निकली 1,44,000, ओके। चलिए कर लीजिए प्लस 0 0 0, यहाँ पर 0 0 0, यहाँ पर 0 0 0, ओके, यहाँ पर 0 प्लस 0 प्लस 4, यहाँ पर 4 आ जाएंगे, 8 प्लस 4 12, 12, यहाँ पर प्लस 1, तो देखिए ती, 3 प्लस 1 4, 4 5 6, ओके। कितना आंसर मिला दोस्तों, 6,24,000। तो टोटल संख्या इन तीनों की टोटल संख्या कितनी हुई, 6,24,000, है ना। कितना सिंपल सा आंसर, और क्वेश्चन भी बहुत ही इजी था, बहुत ही अच्छा लगा मुझे तो ये देखकर। चलिए आगे देखते हैं, कितने व्यक्तियों को सी लैंग्वेज की जानकारी है।
अब देखिए दोस्तों, कितने व्यक्तियों को सी लैंग्वेज की जानकारी है, तो यहाँ पर भी संख्या ही पूछी है, प्रतिशत जहाँ पर आपको प्रतिशत पूछेगा ना वहाँ पर आपको दिया होगा प्रतिशत, ऐसा शब्द दिया होगा। जहाँ पर प्रतिशत शब्द नहीं लगा हुआ होता है तो आपको मान लेना चाहिए कि वो संख्या के रूप में ही पूछा गया। ओके, तो यहाँ पर सी लैंग्वेज की जानकारी के व्यक्तियों की संख्या पूछी है, तो अब तो इजीली आपको आ जाएगा यार दोस्तों। ये संख्या कितनी निकली है, तीन लाख तो निकली थी, है ना, हमने बताया था ना वन परसेंटेज का कितना होगा, ये बारह लाख है, उसका वन परसेंटेज अगर निकालोगे, बारह लाख है, किसी संख्या है, मान लीजिए बारह लाख है, इसका वन परसेंट अगर आपको निकालना है तो क्या करेंगे, उसे सौ से भाग कर दो दोस्तों। यहाँ पर सौ से भाग कर दिया तो कितना निकला हमारा, बारह हज़ार निकला है ना। तो इसे हमने क्या किया, ये परसेंटेज में ला दिया, यानी कि वन परसेंटेज परसेंटेज का कितना मिला हमें, बारह हज़ार मिला है ना। तो इसी तरीके से ट्वेंटी फाइव परसेंट का कितना मिलेगा, तो बारह हज़ार बारह हज़ार गुना ट्वेंटी फाइव कर लो। अगर ऐसा इतना बड़ा नहीं करना है तो इसे हटा लो थोड़ी देर के लिए, और यहाँ पर इन दोनों का और इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दो। दो दो संख्या है तो ज़ीरो आएगी, एक ज़ीरो वन ज़ीरो यहाँ पर रखना होगा, दो दूनी यहाँ पर दो दूनी चार, एक दो दो, ओके, यहाँ पर पाँच दूनी दस की ज़ीरो वन, यहाँ पर पाँच करना पाँच, पाँच plus one six, okay zero, चार प्लस सिक्स कितना होगा दस, यहाँ पर वन, टू प्लस वन कितना हुआ थ्री, यानी कि तीन सौ यहाँ पर आए। ये जो तीन ज़ीरो हटाए थे उसे ऐड कर दो, one zero three zero, okay यहाँ पर, तो ये आपका मिल गया है तीन लाख, है ना, बहुत ही इजी है। तो चलिए ये तो आपका आंसर मिल गया आपको तीन लाख, ओके। चलिए तो दोस्तों आज का ये जो हमारा डी आई का जो सेशन है वो आपको I hope अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो टेंशन ना लीजिए, डेली हम डी आई का एक वीडियो डाल देंगे ताकि आपको हर रोज़ एक जैसा रिपीट होता रह जाएगा। जैसे जैसे अलग अलग आप डी आई के जो क्वेश्चन देखेंगे और फिर आपको उसके प्रैक्टिस होती जाएगी तो वैसे वैसे आपको ईजीली समझ में आ जाएगा। ओके, चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच.